हेलो एवरीबॉडी, आप सभी का यूट्यूब के Study Tips चैनल पर स्वागत है। आज हम लोग JPSC क्रैश कोर्स में, जो कि बहुत ही शॉर्ट और बहुत ही बेहतरीन अंदाज में आप लोगों को यहाँ पे बताया जाता है कोई भी टॉपिक जो कि आपके एग्जामिनेशन के दृष्टिकोण से बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है। तो आज हम लोग पढ़ेंगे, जो हमारा टॉपिक का नाम है वो है पड़हा पंचायत शासन व्यवस्था। और इस तरीके से स्मार्ट तरीके से हम लोग जो यहाँ पे बात करेंगे, मेंशन किया हुआ बातें जो भी रहेंगी आपके एग्ज़ाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होगी। तो चलिए ज़्यादा विलंब ना करते हुए, ज़्यादा देर ना करते हुए हम लोग चलते हैं अपने पॉइंट पर। और उससे पहले, जाने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अब तक अगर आपने Study Tips चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए। आते हैं अपने पॉइंट पे। तो झारखंड की जनजाति शासन व्यवस्था में ये हमारा तीसरा क्लास है। अगर आपने पहले की क्लासेस नहीं देखी हो तो आप जाके प्लेलिस्ट पे JPSC और जेएसएससी का एक प्लेलिस्ट है हमारे चैनल में, JPSC और जेएसएससी का। आप उस चैनल लिस्ट में जाकर टॉपिक ढूंढ के आप अपने अकॉर्डिंग भी पढ़ सकते हैं, या तो जिस सीरीज़ में हम लोग पढ़ा रहे हैं उस सीरीज़ में भी पढ़ सकते हैं। बहुत ही आसान शब्दों में हम लोग यहाँ पे डिस्कस करते हैं और आपको समझाते हैं। आते हैं जो पढ़ा पंचायत शासन व्यवस्था ये क्या है, उसके पहले एक एक पॉइंट वाइज हम लोग देखेंगे। यह उरांव जनजाति के परंपरागत शासन व्यवस्था है, यानी कि कौन से जनजाति के? उरांव जनजाति के परंपरागत शासन व्यवस्था है। ठीक है, दूसरा नंबर पे आते हैं, झारखंड में उरांव जनजाति का प्रवेश तेरहवीं सदी में मुस्लिम आक्रमणकारियों बख्तियारुद्दीन, देखिए ये जो खिलजी हैं इनको आप लोग जानते ही होंगे, बख्तियारुद्दीन खिलजी के साथ हुआ था इसका प्रवेश उरांव जनजाति का मुस्लिम आक्रमणकारियों के साथ। कौन सी सदी में? तो तेरहवीं सदी में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। उरांव ने मुंडा शासन व्यवस्था को ही अपने क्षेत्र में लागू किया। उरांव ने मुंडा शासन व्यवस्था को, देखिए यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट यहाँ पे पॉइंट है और आपके लिए भी और सभी के लिए भी, जिसे पड़हा शासन व्यवस्था के नाम से जाना जाता है। ठीक है, यानी कि कौन सी व्यवस्था को पड़हा नाम से जाना जाता है? मुंडा शासन व्यवस्था को। लेकिन इसको अप्लाई कौन किया था? अपने क्षेत्र में उरांव लोगों ने किया था। ठीक है, क्योंकि हम लोग अभी फर्स्ट पॉइंट में पढ़े कि ये जो पढ़ा पंचायत शासन व्यवस्था है ये उरांव जनजाति की परंपरागत शासन व्यवस्था है, यानी कि इन लोगों ने ही अप्लाई किया था या उस व्यवस्था को लगाया था, और ये मुंडा शासन व्यवस्था को ही अपने क्षेत्र में लागू किया था, उसको अपने नाम से इन लोगों ने पढ़ा शासन व्यवस्था का नाम दिया था। उरांव जनजाति द्वारा खेती के लिए बनाई गई उपयुक्त भूमि भूइहरी कहलाती थी। याद रखिएगा ये पॉइंट कभी कभी क्वेश्चंस में आते हैं कि भूइहरी, आपसे डायरेक्ट पूछ लिया जाएगा कि उरांव जनजाति द्वारा खेती के लिए बनाई गई उपयुक्त भूमि को क्या कहा जाता था, आपका ऑप्शन आपके सामने है।
तथा इसी गांव का मालिक भुइयर कहलाता था। ठीक है, इसी गांव का मालिक जो होता था उसको हम लोग कहते थे भुइयर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। कुछ कुछ पॉइंट्स जो होते हैं अपने जेएसएससी और JPSC के लिए, खास करके जेएसएससी के लिए और खास करके JPSC के लिए, जो वर्ड्स होता है कि किसको क्या कहते हैं, किसका क्या मतलब होता है, वो चीज़ जानना बहुत ज़रूरी है। आपके डायरेक्ट क्वेश्चन उसे पूछे जाते हैं। ठीक है, उरांव में पारंपरिक पारंपरिक शासन व्यवस्था के निर्धारण हेतु पहले दीवान होते थे। हम लोगों को भी पता है, पिछले क्लास में भी पढ़े हैं, अगर आपको नहीं पता है तो आप जाके पिछला क्लास देख लीजिए, जो कि धार्मिक एवं सामाजिक कार्य को देखा देखते थे। ठीक है, ये जो दीवान होते थे वो धार्मिक और सामाजिक कार्यों को देखते थे। बाद में पाहन, देखिए यहाँ पे पाहन के सहयोग हेतु महतो का पद बना दिया। ठीक है, यानी कि पाहन के सहयोग, अब पाहन किसको कहा जाता था आप पिछले क्लास में आप जाके देखें एक बार। ठीक है, क्योंकि बहुत ही विस्तार से और बहुत ही ईजी मेथड से हम लोगों ने बताया है वहाँ पे, बहुत ईजी लैंग्वेज में। इस तरह आरंभ में पहान को महतो गांव के अनुभवी लोगों के माध्यम से पंच पद्धति द्वारा ग्रामीण व्यवस्था के संचालक करते थे। यानी कि इनको ग्रामीण पद्धति में, यानी पंच पद्धति में जो हम लोग शामिल हुआ, ग्रामीण व्यवस्था को संचालन करने में इनका रोल होता था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब देखिए पढ़ा शासन व्यवस्था का कुछ यहाँ पे स्तर देखते हैं, कौन कौन से स्तर होते थे। तो ग्राम स्तर पर कुछ कुछ इस तरह से होते थे कि उरांवों में एक ग्राम पंचायत का गठन किया जाता था। अभी भी उरांव का यही नियम और रूल या यही व्यवस्था लागू होता है, जहाँ भी उरांव समूह का पूरा गांव है। तो पूरे में एक गांव में एक पंचायत बनता था, एक पंचायत एक पंचायत बन गया एक गांव में। अब उस गांव के पंचायत के कुछ कुछ नियुक्तियां होती थी, ठीक है, यानी कि उसके अधिकारियों की उसकी देखभाल कौन करेंगे, है ना। हर एक तरह के जितने भी प्रोसेस होते थे उस पंचायत में, उसके अलग अलग क्या करने लगे, धीरे धीरे एक धीरे धीरे अधिकारियों की, एक ऑफिसर्स वगैरह की नियुक्ति करने लगी। तो अभी देखिए हर एक ऑफिसर्स का कुछ ना कुछ नाम होगा, इन्होंने अपनी व्यवस्था के आधार पर या अपने समाज के आधार पर इसका नाम दिया। तो पहला है महतो। भोयर गांव में धर्मेश यानी कि सूर्य देवता के बाद सबसे बड़ी शक्ति का स्रोत ग्राम पंचायत थी। यानी कि देखिए माना जाता है कि एक तो भगवान, ऊपर से हम लोग की ग्राम पंचायत, यानी कि यहाँ पे जो भी प्रॉब्लम आएगा उसका सॉल्यूशन यहाँ पे मिलेगा। हर एक तरह का सॉल्यूशन, हर एक तरह की व्यवस्थाएं से रिलेटेड बातें, हर एक तरह की सजेशंस, सब चीज़ आपको पंचायत से मिलती थी। गांव का विकास कैसे होगा, गांव में कौन सी कमियां हैं उसको कैसे फुलफिल किया जा सकेगा, या गांव में कुछ भी प्रॉब्लम्स आए तो उसको कैसे सॉर्ट आउट किया जाएगा, सब पंचायत की होती थी ये भूमिका। ठीक है, तो यहाँ से और एक बात हम लोग को समझ में आया कि भूयारों का गांव यानी कि इनकी जो गांव होती थी उसमें धर्मेश, जिन सूर्य देवता का नाम है धर्मेश, इनको ये पूजते थे, ठीक है, यानी कि सबसे बड़ी शक्ति मानते थे इनको, ठीक है। दूसरी शक्ति में ये क्या हो गया, पंचायत, जिसका प्रधान महतो कहलाता था। देखिए उस पंचायत का जो प्रधान हो गया, जो सबसे ऊपर वाले पोस्ट में जो ऑफिसर हो गया, उसको महतो कहते थे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। यह गांव के सामाजिक एवं सांस्कृतिक जीवन का रक्षक था। ऑब्वियसली सब बात है कि सामाजिक और सांस्कृतिक दोनों का वहाँ पे सॉल्यूशन होता था पंचायत में। तो महतो क्या होते थे, उसका हेड होते थे, ठीक है। कोई भी पंचायत का गांव में जो भी पंचायत बना उसका हेड होता था, तो वो सभी सामाजिक तरह के और सांस्कृतिक तरह के सभी तरह के फैसले लेते थे, सभी तरह का सॉल्यूशन वो करते थे। तो ये उनको सांस्कृतिक और सामाजिक जीवन का रक्षक कहा जाने लगा, ठीक है। अब देखिए, अखरा, शासन आदि के सुरक्षा की जिम्मेदारी इसी पर थी। महतो गांव के सभी प्रशासनिक कार्य करता था। महतो गांव में सभी तरह का प्रशासनिक कार्य करते थे, ठीक है। इसलिए इसे स्वतंत्र प्रधान कहा गया। स्वतंत्र प्रधान मतलब फ्रीली ये अपना कुछ भी काम के लिए मतलब बोल सकते थे, सजेशन दे सकते थे कि ये चीज़ करना है, वो चीज़ करना है, इसका आदेश दे दिया, उसका आदेश दे दिया। तो ये फ्रीली इनको स्वतंत्र रूप से ये पावर दिया गया कि आप जो भी करेंगे गांव के भलाई के लिए आप सही ही करेंगे। अब देखिए पहान क्या होते थे। गाँव में धार्मिक अनुष्ठान, याद रखिएगा, धार्मिक अनुष्ठान, पर्व त्योहार, शादी ब्याह आदि का कार्य कराते थे। कौन? पहान, याद रखिएगा, ठीक है। पढ़ा शासन व्यवस्था के अंतर्गत पहान का काम था धार्मिक अनुष्ठान यानी कि पूजा पाठ वगैरह, पर्व त्योहार में कुछ भी तरह का पूजा पाठ हुआ, शादी विवाह आदि कराते थे ये, ठीक है। इसलिए इसके बदले अब जो ये काम करते थे, मुक्त जमीन दी जाती थी, इसे पहनाई भूमि कहते थे। देखिए पहले अभी के ज़माने में क्या होता है कि कोई भी पूजा पाठ में आते हैं जो भी पंडित जी, उन लोगों को हम लोग दक्षिणा के रूप में कुछ ना कुछ पैसे दे देते हैं, कुछ ना कुछ हम लोग उसके आ, कुछ ना कुछ सामान हम लोग दान के रूप में दे देते थे। लेकिन पहले जो होता था वो सीधा भूमि ही, भूमि का टुकड़ा कि इतना भूमि आपका हो गया, ये लीजिए इतना भूमि आ, आपका हो गया, तो इसको क्या कहते थे, पहनाई भूमि कहते थे, ठीक है, याद रहेगा। यह पद हमेशा किसी शादीशुदा व्यक्ति को ही दिया जाता था। यह पद जो है पहान का हमेशा मैरिड कोई पर्सन होगा तभी ही आपको मिला, ऐसे अनमैरिड को यह पद नहीं मिलता था। अब आते हैं मांझी में। मांझी किनको कहा जाता है?
तो महतो की मदद के लिए इनकी नियुक्ति की जाती थी। महतो के ये जो महतो है यहाँ पे, यानी कि आपके पंचायत के श्रेष्ठ या श्रेष्ठ अधिकारी हम बोल सकते हैं, सबसे टॉप में जो ऑफिसर्स रहेंगे, तो उनका जो असिस्टेंट था वो मांझी कहलाता था, सीधी बात में अगर बोले तो। यह महतो के पंचायती आदेशों को तो लोगों तक पहुंचाने का कार्य करते थे। जो भी ऑर्डर दिया महतो ने कि ये जाओ इनको बुला के लाओ, यहाँ पे आज बैठक होगी, यहाँ पे अभी ये कार्यक्रम होगा, आप इसकी व्यवस्था कीजिए, तो सब ये क्या करते थे मांझी, सब मैसेज को पूरा स्प्रेड करते थे गांव के लोगों तक, सभी को पहुंचा देते थे। आगे आते हैं, एक और इम्पोर्टेंट यहाँ पे है पॉइंट, बैगा। बैगा किसको कहा था? ये पाहन की सहयोगी है। देखिए महतो के सहयोगी कौन हो गए, याद रखना है आपको, महतो के सहयोगी कौन हो गए, इसको इरेज करते हैं। देखिए यहाँ से महतो के सहयोगी हो गए आपके मांझी, और पाहन के सहयोगी कौन हो गए, बैगा। तो पाहन जो धार्मिक अनुष्ठान ये सब करते थे, तो वो पूजा पाठ करते थे, तो उसको क्या होता था, एक हेल्पर की जरूरत जो पड़ता था, तो वो बैगा काम करता था उसका, यानी कि यह पाहन का सहयोगी है। तथा इसका कार्य मुख्य कार्य, इसका जो मुख्य कार्य होता है वो ग्रामीण देवता की पूजा कर उसे शांत करते थे। इसको वैद्य भी कहा जाता था, याद रखिएगा। यानी कि ग्रामीण जो देवता होते थे, ग्रामीण देवता, उसका पूजा पाठ करने में इनको भेजा जाता था स्पेशली, ठीक है। और बड़े बड़े कार्यक्रम जैसे धार्मिक अनुष्ठान, बड़े बड़े अनुष्ठान वगैरह होते थे, पर्व त्योहार के बड़े बड़े पूजा और शादी ब्याह, वो सब पालन करते थे। और ग्रामीण देवता को जो कि घरेलू भी कोई पूजा पाठ करवाते थे, तो बेगा को वहाँ पे जाकर उनको मतलब भेज दिया जाता था। आगे आते हैं दूसरे और सेक्शन में। अब देखिए पढ़ा का कुछ कुछ स्तर होता था, इसके बारे में हम लोग बात करते हैं। उरांव में कई गांव को मिलाकर, पाँच गांव, छः गांव, सात गांव, बारह, इक्कीस, बाईस, कुछ भी गांव को मिलाकर एक अंत ग्रामीण पंचायत का गठन किया जाता था। इसी को कहते हैं हम लोग पड़हा पंचायत। समझ में आया? यानी कि उरांव का बहुत सारा, जैसे एक गांव हो गया, इसमें उरांव समूह रहते हैं, फिर दूसरा गांव हो गया उरांव, इसी तरह बहुत सारे ग्रामीण पूरे गांव को मिलाकर एक मैन, मतलब बहुत हेड पंचायत इसको बोला जाता है। उसी पंचायत को बोला जाता है पड़हा पंचायत, यानी कि पंचायतों का पंचायत, क्योंकि हर एक गांव में एक पंचायत होता है, छोटा पंचायत, ठीक है ना, जिसका मैं हेड होता है महतो, है ना, अभी हम लोगों ने पढ़ा। दूसरा का भी फिर पंचायत होता है। तो इन सभी को एक हेड पंचायत के अनुसार कार्य करना पड़ता था, और वो हेड पंचायत कौन था? पड़हा पंचायत, ठीक है। यह पंचायत दो या दो से अधिक गांवों के बीच विवादों का निपटारा करता था। यह पंचायत निम्न, मध्य और उच्च तीन श्रेणी में विभाजित था। देखिए अभी मान लीजिए दो गांव के बीच में किसी तरह का झगड़ा झंझट हो गया, किसी तरह का प्रॉब्लम हो गया, तो क्या हो गया, ये पंचायत तो फैसला नहीं करेगा इस गांव के लिए क्योंकि अपने फेवर में करेगा, और ये भी नहीं कर पाएगा क्योंकि ये अपने फेवर में करेगा। तो अब इन दोनों के सॉल्यूशन के लिए कौन थे, तो अंतः ग्रामीण जो पंचायत है जिनको हम लोग बोलते हैं पड़हा पंचायत। कोई भी किसी गाँव से कोई भी रिलेटेड प्रॉब्लम आया तो ये हेड ऑफिस की तरह काम करता था, यानी कि ये बात करेगा सबके लिए, है ना। तो ये तीन भागों में विभाजित है, एक निम्न निम्न श्रेणी लोअर कैटेगरी, एक मिडिल कैटेगरी यानी मध्य, और एक उच्च, एक नहीं मतलब हाई कैटेगरी, हाई कोर्ट जिसको बोल सकते हैं हम लोग, है ना। आगे आते हैं, यह निम्न पंचायत में किसी विवाद को प्रस्तुत किया जाता था। यहाँ पे पहले देखो निम्न पंचायत में सबसे पहले क्या हुआ, थर्ड में गया, पहले निम्न वाला में गया, निम्न वाला में अगर सॉल्व हो गया तब तो ठीक है, अगर यहाँ से नहीं हुआ तो ये क्या किया, मिडिल में भेज जाता था, मध्य में। मध्य में अगर सॉल्व हो गया तो ठीक है, जाइए अपने घर, सभी शांति से रहिए। अगर यहाँ पे सॉल्व नहीं हुआ तो फिर हाई में जाता था, हाई कोर्ट जिसको हम लोग बोलते हैं, उच्च उच्च श्रेणी वाले कहाँ पे, पंचायत में, पंचायत में उच्च श्रेणी वाले पंचायत में ये गए और वहाँ पे फिर निपटारा करके वापस आ गए सभी, ठीक है। तो ये यहाँ तक तीन श्रेणी में यहाँ पे बंटवारा हुआ। आगे बढ़ते हैं और आगे देखते हैं और क्या है। एक पॉइंट, पंचायत की कार्यवाही में पुरुष और महिला दोनों भाग लेते थे, हर एक को यहाँ पे छूट थी, ऐसा नहीं कि महिला को नहीं आना है, है ना। उसका सेक्शन बनाया जाता था इस तरह करके कि इधर पुरुष बैठेंगे, इधर महिला बैठेंगे, ऐसे करके, ठीक है। और यहाँ पे पंचायत के सारे फैसले के लिए मुखिया वगैरह जो महतो है, महतो कहा जाता है ना इसका, मुखिया तो नहीं कहा जाता है, तो ये महतो यहाँ पे बैठते थे, उनका असिस्टेंट, ठीक है, वो सब यहाँ पे बैठते थे। यह उरांव के मुख्य प्रशासनिक इकाई थी, उरांव का मुख्य प्रशासनिक इकाई यह है, ठीक है। आते हैं कुछ पड़हा स्तर के मुख्य अधिकारी निम्न थे। तो एक हो गए पड़हा राजा। पड़हा राजा क्या होते थे, यह पड़हा पंचायत का मुख्य होता था। पड़हा पंचायत जो होता था यानी कि हेड ऑफिस, पड़हा याद है ना, अभी हम लोगों ने बोला कि पड़हा पंचायत क्या होता है, निम्न छोटे छोटे गांव को 10 12 13 14 15 गांव को मिला के एक जो हेड पंचायत होता था उसका। तो इसका जो मुख्य होता था, देखिए इसका मुख्य को तो हम लोग महतो बोलते थे हर एक छोटा छोटा पंचायत का, लेकिन इसका जो मुख्य होता था उसको पड़हा राजा बोला जाता था, ठीक है, हो गया। ये पड़हा का मुख्य होता, मतलब मुख्य या प्रमुख दावेदार या प्रमुख अधिकारी बोल सकते हैं, वो होते थे। उन मामलों का निपटारा करता था जो कि महतो द्वारा नहीं किया जा सकता था। ऑब्वियसली बात है, जब इन दोनों में लड़ाई हो रही है या इनके द्वारा नहीं सॉल्व किया गया तो फिर यहाँ पे भेज दिया गया हाई कोर्ट में, ठीक है।
फिर महतो ने उस मामले को पढ़ा राजा के पास स्थानांतरित कर दिया। मतलब अगर महतो से सॉल्व नहीं हुआ तो ये ट्रांसफ़र कर दिया जाइए, आप अब यहाँ पे जाके सॉल्व करवाइए, यहाँ मेरे से सॉल्व नहीं होगा, आप लोगों को समझ में नहीं आ रहा है या हम लोग नहीं कर पा रहे हैं उसको, ठीक है। अब पढ़ा के दीवान, इसके दीवान क्या होगा, मतलब इसका न्यायिक अधिकारी होता था। पढ़ा पंचायत का यह प्रमुख न्यायिक अधिकारी होता था जो सुप्रीम कोर्ट की तरह कार्य करता है, ठीक है। देखिए यहाँ पे और एक बार सुप्रीम कोर्ट का आखिर वर्ड आ ही गया यहाँ पे, है ना, इसलिए आपको याद भी रहेगा। यह सभी पढ़ा राजाओं के ऊपर होता है तथा उनके बीच समन्वय स्थापित करता है, जिसे जिस मुद्दे पर पढ़ा राजा निर्णय नहीं ले पाते हैं। अब अगर पढ़ा राजा भी अगर निर्णय नहीं ले पाएंगे तो फिर ऊपर के पढ़ा दीवान के पास वो केस जाएगा और दीवान क्या करेंगे, उसको उसको सॉल्व करके बता देंगे कि हाँ ये होना चाहिए, ऐसा होना चाहिए। आगे आते हैं, एक मुख्य पॉइंट और है, उरांव की परंपरागत शासन व्यवस्था से जुड़े अधिकारी में कर लेने की प्रचलन नहीं थी। देखिए हम पहले बताए थे, अभी जैसे वो जो पूजा पाठ करते थे उनको क्या कहा जाता है, एक बार नीचे जल्दी से कमेंट कर दीजिएगा अगर आपको याद है। जो पूजा पाठ करते थे और जो शादी ब्याह में पार्टिसिपेट करते थे या उसको उसका जो भी क्रिया वगैरह करवाते थे, है ना, तो वो सब प्रक्रिया जो भी करवाते थे उनका नाम क्या है, उनको पढ़ा पंचायत शासन व्यवस्था में क्या कहा जाता है, नीचे कमेंट कीजिए, मुझे इंतजार रहेगा आपके सही आंसर का। तो क्या होता था, जैसे वहाँ भी उनको दान दक्षिणा में क्या जमीन ही दिया जाता था, उसी तरह यहाँ भी अधिकारी को कर नहीं लिया जाता था, कर लेने का प्रचलन यहाँ पे नहीं था। तो फिर क्या प्रचलन था, तो अभी देखते हैं। प्रशासनिक दायित्व तो निभाने वाले अधिकारियों को इसके बदले मुक्त विशेष भूमि प्रदान की जाती थी। जैसे क्या होता था, पढ़ा राजा को दी गई मझियास भूमि कहलाती थी। जो पढ़ा राजा को जो दिया जाता था भूमि, जैसे उन्होंने उनको अधिकारियों के बदले क्या हुआ, मुक्त विशेष कुछ प्रदान किया जाएगा भूमि। तो पढ़ा राजा को जो दिया जाता था ना, तो उसको क्या कहा जाता था, मझियास। मंझियास याद रखना है, ये भूमि जब पढ़ा राजा को दिया जाता था। और पाहन, देखिए अभी हम लोग पाहन का बात किए, आपको कमेंट देखने को मिला होगा, आप, आप लोगों ने अगर किया होगा तो। अदरवाइज पाहन बोला जाता था जो शादी ब्याह वगैरह कराते थे या पूजा पाठ में वो सब में पार्टिसिपेट करे या महान अनुष्ठान वगैरह सब करते थे, तो उनकी भूमि को क्या कहा जाता था, पहना। ये सब बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है और आपको याद रखने की जरूरत है, एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं इसके। महतो को दी जाने वाली जमीन क्या कहलाता था, महतोई, ठीक है। पहान के सहायता हेतु दी गई भूमि जो होता था उसको पनभरा भूमि कहा है, जाता था। ठीक है, अब आते हैं लास्ट पॉइंट में। आज का लास्ट टॉपिक का लास्ट पॉइंट है, मतलब आज के टॉपिक का लास्ट पॉइंट है, उरांव की पंचायत की बैठक में महिलाएं भी भाग लेती थी, ये तो अभी हम लोगों ने बताया। जबकि मुंडा पंचायत की बैठक में महिलाएं शामिल नहीं होती थी, इसलिए मैंने इसको दोबारा लिखा। ठीक है, क्योंकि अभी हम लोगों ने पढ़ा कि उरांवों की पंचायत की बैठक में महिलाएं भाग ले सकती थी, पुरुष के साथ पुरुष महिलाएं दोनों भाग ले सकती, लेकिन मुंडाओं में ये शासन व्यवस्था में ये रूल नहीं था कि इसमें महिलाएं बैठती है। और हम लोगों ने अभी पढ़ा कि उरांवों ने किसकी पंचायत व्यवस्था को लिया था, तो इन्हीं की पंचायत व्यवस्था को हम लोग उरांवों ने एक्सेप्ट किया था और वो अप्लाई किए थे अपने अकॉर्डिंग। ठीक है, तो ये था आज का लगभग बहुत ही मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक ऑफ जो भी हम लोग पढ़ा पंचायत व्यवस्था पढ़े। और इससे क्वेश्चन मुझे लगता है कि बाहर नहीं जाएगा, आप इसको अच्छे से एक बार देख लो, रिव्यू कर लो। इससे डायरेक्ट क्वेश्चन जितने टाइप के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हैं लगभग आपके वन लाइनर में हम लोगों ने डाल दिया। ठीक है, आप कोशिश करो कि इसको फिर से रिव्यू कर लो एक बार, वीडियो को एक बार हाई स्पीड में चला के भी आप देख सकते हो बाद में रिवीजन टाइम में, ताकि आपके लिए। और JPSC PT स्पेशल बैच को आप लोग जरूर ज्वाइन कीजिए, ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, यूट्यूब में चलता है, ठीक है, या ऑनलाइन भी चलता है गूगल मीट या जूम के द्वारा, उसमें आप लोग जरूर ज्वाइन कीजिए, वो फ्री ऑफ कॉस्ट है। और इस चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, क्योंकि हमारे पास JPSC के अलावे और भी कुछ अदर फ्री बैचेस है, जैसे एसएससी वगैरह का, आरआरबी में एनटीपीसी और ग्रुप डी का फ्री ऑफ कॉस्ट बैचेस है, JPSC का तो चल ही रहा है, बीपीएससी का, यूपीएसआई का और जूनियर इंजीनियर और असिस्टेंट इंजीनियर सभी के हम लोगों के पास फ्री ऑफ कॉस्ट बैचेस यहाँ पे लागू किया गया है और वो चल भी रहा है। तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए अभी तक जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है, क्योंकि आपकी सब्सक्रिप्शन, आपकी कमेंट्स और आपकी लाइक्स हमें अप्रिशिएट करेंगी और हमें इस तरह के और भी वीडियो लाने में थोड़ी सी मदद करेगी। तब तक के लिए आप लोग अपनी तैयारी को जारी रखिए। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में और नेक्स्ट सिलेबस के कुछ नए बहुत ही इम्पोर्टेंट पॉइंट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जोहार झारखंड, धन्यवाद।